आज हम बनाएंगे मुरादाबादी बिरयानी, जो कि बहुत ही अच्छी बनके तैयार होगी। एक के जी चिकन में मैंने दो छोटे चम्मच नमक डाला है। चूँकि मुरादाबादी बिरयानी में अजीनोमोटो ज़रूर से डलता है, इसीलिए मैं एक छोटा चम्मच अजीनोमोटो डाल रही हूँ। बिल्कुल पिंच ऑफ हल्दी डाला है, दो तेज़पत्ता और कुछ खड़े गरम मसाले जैसे कि जावित्री, जायफल, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग डाला है और दो टमाटर डाले हैं मैंने, कुछ हरी मिर्च डाला है और एक नींबू को इसमें काट के डाला है। मुरादाबादी बिरयानी बहुत ही ईजिली पक जाती है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच अदरक का पेस्ट और दो बड़े चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे। पेस्ट की मात्रा डालने में आप कंजूसी ना करें। अभी हम इसमें तीन बड़े चम्मच के करीब, आप चार भी डाल सकते हैं, मिर्ची का अचार डालेंगे। ये एक निर्लॉन कंपनी आती है, शॉपकीपर, वही डालते हैं। एक कप मैंने दही डाला है और इसे हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करके आपको मैरिनेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इंस्टेंट पका सकते हैं। ये मैंने चार बड़े चम्मच तेल में दो छोटा चम्मच जीरा डाला है। आप चाहें तो वहीं पर जीरा को कच्चा भी डाल सकते हैं, बट मुझे जीरा कच्चा अच्छा नहीं लगता तो मैं जीरा का तड़का ज़रूर से गर्म कर देती हूँ पहले। अब मैंने इसमें चिकन डाला है। चिकन को डाल के आपको ज़्यादा जद्दोजहद करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे मीडियम फ्लेम पर ओपन करके ढक्कन को 10 मिनट तक पकाएं और फिर ढक्कन को कवर करके 10 मिनट और पकाएं। बीच-बीच में आप चलाते रहें, ये तले में लगेगा नहीं क्योंकि हमने दही भी डाला है तो इसमें पानी की भी मात्रा है। अभी हम जो है दो कप चावल का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हमने इसमें चार कप पानी डाला है और कस्तूरी मेथी डाला है। अभी आप चिकन देख सकते हैं कि 50% से ज़्यादा पक चुका है क्योंकि हमने इसे 20 मिनट्स पकाया था। बाकी का ये 20 मिनट्स बिल्कुल लो फ्लेम पर चावल के साथ पकेगा। अभी चावल डालने से पहले आप एक बार नमक ज़रूर चख लें, अगर नमक की ज़रूरत हो तो फिर नमक डालें। ये मैंने दो कप चावल को डाला है इसमें। अगर आप सेला बासमती राइस या फिर बॉइल्ड राइस यूज़ कर रहे हैं तो आप उसे आधा घंटा तक ज़रूर से भिगो कर के रख दें। अभी हम चावल को डालेंगे और इसमें मिक्स करेंगे। मिक्स करके जैसे ही उबाल आएगा तो हम ढक्कन से ढक करके इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। मैंने ये एक ऊपर से भारी पतीला रखा था ताकि दम से कुछ भी निकले नहीं। अभी 15 मिनट बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं कि जो चिकन है और चावल है वो अच्छे से पक गए हैं। हम इसे एक सूती कपड़े से ढक देंगे, ऐसे ढक्कन से अंदर की तरफ, और कपड़े को ऊपर कर देंगे ताकि कुछ भी जले नहीं। और पाँच मिनट तक इसे लो फ्लेम पर कुक होने देंगे। हमें टोटल सिर्फ 20 मिनट ही चावल को पकाना है। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, अभी मैंने फूड कलर डाला है और धनिया पत्ती डाली है। अभी हम इसे सर्व करेंगे। बिरयानी को ऑफ़ करने के बाद अगर आप 10 से 15 मिनट तक उसे रेस्ट करने देंगे तो उसका टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा हो जाता है और चावल भी स्टिकी बिल्कुल नहीं होते हैं। बिरयानी को निकालने के लिए आप कोशिश करें कि आप फोक का यूज़ करें, इससे चावल टूटते नहीं हैं। मुरादाबादी बिरयानी बहुत ही ईजिली बन जाती है। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट होता है वो अजीनोमोटो होता है। आपने गौर किया होगा कि इसमें मैंने किसी भी तरीके के मसाले नहीं डाले हैं। अगर अजीनोमोटो ना हो तो मैगी का एक चिकन स्टॉक का टेस्ट इन्हेंसर आता है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you.